नमस्कार, आप सुन रहे हैं रेडियो सेंट्रल न्यूज़। मैं हूँ ज्योति पांडे। अब खबर विस्तार से। तो क्या मोदी आएँगे धर्मशाला? गर्मी से राहत, तूफ़ान से गिरे पेड़, प्लाई बोर्ड निर्माता कंपनी को जुर्माना, आपका शिक्षा मॉडल चर्चित, युवा करेंगी कल से हड़ताल, संग्रहालय दिवस पर क्या रहेगा खास? तो क्या पीएम नरेंद्र मोदी धर्मशाला आएँगे? मुख्य सचिवों से पीएम नरेंद्र मोदी की कॉन्फ्रेंस धर्मशाला में प्रस्तावित है, जिसके चलते सोमवार को प्रदेश सरकार के मुख्य सचिव व नीति आयोग के सीईओ धर्मशाला में व्यवस्थाओं का जायजा लेने पहुँचे थे कि धर्मशाला में कॉन्फ्रेंस हो सकती है या नहीं। जानकारी के अनुसार यह कार्यक्रम 16 से 18 जून तक प्रस्तावित है। हालाँकि इसके लिए अन्य स्थानों पर भी व्यवस्थाएँ जांची जा रही हैं, लेकिन जिस तरह से अधिकारियों ने धर्मशाला का दौरा किया है, उससे एक उम्मीद की किरण जगी है कि पीएम नरेंद्र मोदी धर्मशाला आ सकते हैं। धर्मशाला पहुँचते मुख्य सचिव ने वापसी भी लौटाना था, लेकिन हेलीकॉप्टर के न आने चलते वह वापसी नहीं लौट पाए। दोनों अधिकारियों ने धर्मशाला में व्यवस्थाएँ देखी हैं तथा पुलिस ग्राउंड का निरीक्षण भी किया है। व्यवस्थाएँ देखने उपरांत अधिकारी इस बारे में तीन से चार दिन के भीतर आगमनी निर्णय लेंगे। उधर डीसी कांगड़ा निपुण डॉक्टर जिंदल ने बताया कि पीएम नरेंद्र मोदी मुख्य सचिवों से कॉन्फ्रेंस धर्मशाला प्रस्तावित है। इसके लिए 16 से 18 जून का कार्यक्रम प्रस्तावित किया गया है। प्रस्तावित शेड्यूल के तहत कॉन्फ्रेंस का आयोजन 16 से 18 जून तक होना है, जिसके चलते चीफ सेक्रेटरी और नीति आयोग के सीईओ धर्मशाला व्यवस्था देखने आए थे कि या हो सकती है या नहीं। दोनों अधिकारियों ने विज़िट किया, इस बारे में तीन चार दिन के भीतर निर्णय लिया जाएगा। धर्मशाला सहित जिला कांगड़ा में सोमवार दोपहर को मूसलाधार बारिश हुई। बारिश के साथ तेज हवा व ओला गिरने के कारण तापमान में गिरावट आ गई। वह नदी नालों में पानी का स्तर बढ़ गया। धर्मशाला का मुख का मौसम ने एक बार फिर करवट बदल दी। उधर पालमपुर में तेज तूफ़ान ने काफ़ी नुकसान किया। पालमपुर नेहरू चौक के साथ तेज तूफानों के कारण पेड़ गिर गए, जिसके कारण बिजली की तार टूट गई और यातायात भी बंधित हुए। भारी तूफ़ान के कारण बाईपास के रोड पर एक टीन एक टीन से बना घर, उसका टीन उड़ गया। वहीं बुलेट चौक पर पेड़ गिरने से बिजली के खंभे भी गिर गए। जिला उपभोक्ता आयोग कांगड़ा ने प्लाई बोर्ड के त्रुटि पूर्ण निर्माण के लिए कंपनी को जिम्मेदार मानते हुए उपभोक्ता को तेरह लाख तीस हज़ार रुपए सात फ़ीसदी ब्याज सहित नौ अप्रैल 2018 से देने के आदेश दिए हैं।
साथ ही कंपनी को पैंसठ हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया गया है। शिकायतकर्ता को इसके अतिरिक्त पाँच हजार रुपये भी कानूनी खर्च के लिए दिए गए हैं। खरोट निवासी सतीश कुमार ने अपने नए घर के निर्माण में तेरह लाख तीस हजार रुपए के प्लाई बोर्ड की खरीद की। उससे कुछ ही दिन बाद ही प्लाई बोर्ड का मुड़ना शुरू हो गया। सतीश कुमार ने कंपनी के इस दोष के बारे में सूचित किया, जिसमें उन्होंने कंपनी के दो इंजीनियर को इस मामले को देखने के लिए भेज दिया गया। उन इंजीनियर ने देखकर मौखिक तौर पर बताया कि इस प्ला इस इस लॉट का सारा प्लाट बाई बोर्ड अधिक तापमान के कारण खराब हो गया है, लेकिन इसके बाद भी कंपनी ने अपनी गलती नहीं मानी। सतीश कुमार ने उपभोक्ता आयोग से शिकायत कर दी। तमाम गवाहों तथ्यों को ध्यान में रखते हुए उपभोक्ता संरक्षण आयोग कांगड़ा के अध्यक्ष हिमांशु मिश्रा, सदस्य नारायण ठाकुर व आरती सूद ने कंपनी के खिलाफ निर्णय दिया। शिकायतकर्ता ने अपनी शिकायत को सिद्ध करने के लिए दो प्रतिशिक्षित पढ़ाई के शपथ पत्र दायरे दिए थे, जिससे प्लाई बोर्ड के त्रिमूर्ति निर्माण साबित हो सका। आम आदमी जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता पंकज पंडित ने कहा कि आम आदमी पार्टी जिस जिस शिक्षा की बात करती है, वह मॉडल देश में ही नहीं, बल्कि विदेश में भी चर्चित है। दिल्ली मॉडल को हिमाचल में लाने के लिए दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया शामिल शिमला आ रहे हैं, जहां वह एक जन स्वाद कार्यक्रम में भाग लेंगे, जहां मन की बात नहीं बल्कि जन की बात होगी, जिसमें विद्यार्थियों, शिक्षकों और परिजन भी होंगे, जो अपनी बात आसानी से दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया के सामने रख सकेंगे। जनसंवाद कार्यक्रम में सभी लोग अपने सुझाव दे सकते हैं, क्योंकि हमारा प्रयास शिक्षा तंत्र को मजबूत करना है। भाजपा सरकार के कार्यालय में शिक्षा सिर्फ मजाक बनकर रह गई है, जहां शिक्षा के लोग पर गुमराह किया जा रहा है और शिक्षा के बजट को सिर्फ बर्बाद किया जा रहा है, जहां मात्र भवन खड़े किए जा रहे हैं, जहां मूलभूत सुविधाओं के नाम पर सरकारी स्कूलों के साथ भेदभाव हो रहा है। यह सब बातें हम सबके सामने हैं। पुलिस भर्ती पेपर लीक मामले की सीबीआई से जांच करेंगे की मांग युवा कांग्रेस दरबार उठाई गई है। सरकार द्वारा मामले की जांच सीबीआई क्रमिक भूख हड़ताल शुरू करने का निर्णय लिया है। युवा जिला अध्यक्ष पंकज कुमार पंखू ने बताया कि मामला युवाओं को बेरोजगारी से जुड़ा है। बेरोजगार युवाओं ने नौकरी पाने की चाह में पुलिस भर्ती में भाग लेने हेतु खूब पसीना बहाया था। लेकिन पेपर लीक होने के चलते कई युवकों की मेहनत पर पानी फिर गया। लंबे समय से युवा पुलिस में जाने के मेहनत कर रहे थे, लेकिन अब पुनः परीक्षा की बात सरकार ने कही। पंकज कुमार का कहना है कि इस मामले में एसआईटी गठन से कुछ नहीं होगा, बल्कि मामलों की जांच सीबीआई को सौंपी जाएगी। युवा ने मांग उठाई है कि डीजीपी को हटाकर हाईकोर्ट के न्यायाधीश न्यायाधीश से मामले की जांच कराई जाएगी। साथ ही यह भी सुनिश्चित किया जाए कि भविष्य में इस तरह की घटना की पुनरावृत्ति न हो। आज के लिए इतना ही। देश विदेश की अन्य खबरों के लिए जुड़े रहिए रेडियो सेंट्रल न्यूज़ से। धन्यवाद।